Welcome, good morning all DMLT students. तो क्लिनिकल पैथोलॉजी के अंदर आज का लेक्चर आपका किसकी है? टू ऊपर है today's lecture on microscopic examination of semen, यानी सीमन की माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के ऊपर है कि माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के अंदर क्या करते हैं। अभी तक आपने सीमन का कलेक्शन और उसके फिजिकल एग्जामिनेशन पढ़ ली है कि फिजिकल एग्जामिनेशन में उसका कलर कैसा होता है, उसकी कंसिस्टेंसी कैसी होती है, उसका लिक्विफिकेशन कितनी देर में होता है, वो सारी चीज़ें आपने नोट कर ली हैं और नॉर्मल सिक्रेशन कितना होता है। नेक्स्ट माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन, तो इट्स थ्री टाइप, यानी माइक्रोस्कोपिक जो एग्जामिनेशन है सीमन की वो तीन प्रकार की है। एक तो स्पर्म काउंट, यानी सबसे पहले सीमन में स्पर्म के काउंट चेक करते हैं, जो किसके द्वारा करते हैं अपन, काउंटिंग चैम्बर के द्वारा, जैसे white blood cell, red blood cell count की थी वैसे ही। नेक्स्ट है examination of sperm motility. Motility का मतलब होता है गति। फिर अपन स्पर्म की यानी वीर्य की शुक्राणुओं की गति चेक करते हैं कि वो मोटाइल है या नहीं। नेक्स्ट है मॉर्फोलॉजिकल एग्जामिनेशन ऑफ स्पर्म, कि यानी स्पर्म की मॉर्फोलॉजी कैसी है, उसकी संरचना कैसी है, शेप एंड स्ट्रक्चर जो है वो किस तरीके की है उसकी, वो सारी क्या है अपन माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में चेक करते हैं। ये इसकी तीन अलग अलग फेज़ हैं, एक तो स्पर्म काउंट, एक एग्जामिनेशन ऑफ स्पर्म मोटिलिटी और एक morphological examination of sperm. Morphological examination में क्या देखते हैं कि उसके कंप्लीट पार्ट्स हैं या नहीं है। नेक्स्ट देखिए स्पर्म काउंट। तो स्पर्म काउंट क्या है, सबसे पहला पॉइंट है माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के अंदर, जिसके अंदर क्या है रिक्वायरमेंट। तो रिक्वायरमेंट के अंदर क्या चाहिए आपको, एक तो डब्ल्यू बी सी पिपेट चाहिए, यानी वाइट ब्लड सेल की पिपेट चाहिए, जो अपन ने कहाँ पे काम पे ली थी, जो डब्ल्यू बी सी काउंटिंग के अंदर काम में ली थी, यानी जिसके अंदर कैसा जो बीड होता है मन का वो कैसे कलर का होता है, वाइट कलर का होता है। नेक्स्ट चाहिए डाइल्यूटिंग फ्लूइड। डाइल्यूट का मतलब होता है तनुकरण करना उसका, यानी स्पर्म्स को कम करना ताकि काउंट हो सके अच्छे तरीके से। तो डाइल्यूटिंग इसलिए ज़रूरी है क्योंकि स्पर्म काउंट ज़्यादा होते हैं इसीलिए। नेक्स्ट कवर स्लिप, आपको कवर स्लिप चाहिए किसके, काउंटिंग चैम्बर के ऊपर लगाने के लिए। और क्या चाहिए आपको, काउंटिंग चैम्बर चाहिए, यानी सेल्स को काउंट करने के लिए, जिसके डायग्राम आपने कहाँ पे बनाया है, वाइट ब्लड सेल और आरबीसी काउंट के अंदर बनाया, यानी टीएलसी और डीएलसी के अंदर। नेक्स्ट है डाइल्यूटिंग फ्लूइड क्या होता है, यानी किससे मिलकर बना होता है, तो फाइव ग्राम सोडियम बाइकार्बोनेट, यानी क्या चाहिए, पाँच ग्राम तो सोडियम बाइकार्बोनेट चाहिए, one M L natural formalin, वो क्या चाहिए आपको, एक एम एल नेचुरल फॉर्मेलिन चाहिए और हंड्रेड एम एल डिस्टिल वाटर। यानी क्या है टोटल इन तीनों को मिला के अपन क्या बनाते हैं, स्पर्म डाइल्यूटिंग फ्लूइड बनाते हैं।
जो क्या है स्पर्म्स के काउंट को कम कर देता है, यानी काउंटिंग के अंदर क्या है ईजी रहे, क्योंकि वैसे तो वो मिलियंस के अंदर होते हैं। तो क्या है जैसे अपन <clears throat> counting chamber पे लोड करेंगे तो उनको काउंट नहीं कर पाएंगे अच्छे तरीके से, और डाइल्यूटिंग फ्लूइड से क्या है वो अलग हो जाते हैं, सेपरेट अच्छे तरीके से दिखाई देने लग जाते हैं और कम हो जाते हैं, लाइज हो जाते हैं, जिसको उनको जिससे उनको क्या है काउंटिंग चैम्बर के ऊपर ईजिली काउंट किया जा सकता है। तो क्या क्या चाहिए स्पर्म काउंट के रिक्वायरमेंट क्या है? वाइट ब्लड सेल की पिपेट चाहिए, डाइल्यूटिंग फ्लूइड चाहिए, कवर स्लिप चाहिए, काउंटिंग चैम्बर चाहिए। और डाइल्यूटिंग फ्लूइड किसका बना होता है? तो पाँच ग्राम सोडियम बाइकार्बोनेट, एक एम एल नेचुरल फॉर्मेलिन और क्या है hundred M L distil water. Next क्या है स्पर्म काउंट के अंदर प्रोसीजर, यानी काउंट करते कैसे हैं। तो aspirate liquefied semen up to 0.5 mark in white blood cell pipette. तो डब्ल्यू बी सी पिपेट के अंदर देखा था आपने कि उसमें दो मार्क होते हैं, एक तो 0.5 फाइव का मार्क होता है, एक 11 का मार्क। तो लिक्विफाइड सीमन का मतलब क्या है कि सीमन के कलेक्ट करने के 30 मिनट बाद का जो सीमन होता है, यानी उसका लिक्विफिकेशन हो जाता है तब, तो आपको एस्पायरेट करना है, यानी सक करना है पिपेट के अंदर कितने मार्क तक, कहाँ तक, तो 0.5 मार्क तक वाइट ब्लड सेल की पिपेट के अंदर। Next aspirate diluting fluid up to 11 mark in white blood cell pipette. फिर क्या है आपको 11 मार्क तक आपको क्या एस्पायरेट करना है, यानी सक करना है, तो डाइल्यूटिंग फ्लूइड सक करना है जिसके अंदर वाइट ब्लड सेल की पिपेट के अंदर। Next rub the pipette in between palm of hand to facilitate proper mixing of diluting fluid and semen. फिर क्या करना है आपको, जो पिपेट है वाइट ब्लड सेल की उसको रब करना है, यानी घुमाना है, अच्छे तरीके से मिक्स करना है, किसके बीच में, पाम ऑफ हैंड, यानी आपकी जो हथेली है हाथों की उसके बीच में। फैसिलिटेट यानी उसको फैसिलिटी प्रोवाइड करवानी है, देनी है किस चीज़ के लिए, proper mixing of diluting fluid and semen, ताकि वाइट ब्लड सेल के अंदर जो डाइल्यूटिंग फ्लूइड है और सीमन है वो दोनों क्या है अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। Next discard the few drops. फिर क्या है कुछ ड्रॉप्स जो हैं उसको डिस्कार्ड कर देना, यानी बाहर निकाल देना है जो शुरू की ड्रॉप्स होती हैं उनको। Now take a drop on counting chamber and cover with cover slip. फिर क्या है आपको एक ड्रॉप लेनी है काउंटिंग चैम्बर के ऊपर, यानी न्यू बार चैम्बर बोल सकते हो, काउंटिंग चैम्बर बोल सकते हो या हीमोसाइटोमीटर बोल सकते हो। उसके ऊपर आपको सीमन डाइल्यूटिंग फ्लूइड की जो ड्रॉप्स हैं जिसके अंदर डब्ल्यू बी सी पिपेट के अंदर जो मिक्सिंग सॉल्यूशन है उसकी एक ड्रॉप लेनी है काउंटिंग चैम्बर पे और फिर उसके ऊपर कवर स्लिप अप्लाई कर देनी है। Next count in W B C box in counting chamber. और तो आपने काउंटिंग चैम्बर के अंदर देखा था कि उसमें दो बॉक्स होते हैं, एक तो वाइट ब्लड सेल्स को काउंट करने के लिए जो काउंटिंग चैम्बर के चारों किनारों के ऊपर होते हैं चार बॉक्स, और एक क्या है रेड ब्लड सेल को काउंट करने के लिए जो पांच बॉक्स होते हैं, एक तो सेंटर में और मिड में यानी बीच में।
तो count in W B C box यानी सीमन को कहाँ पे काउंट करना है? तो वाइट ब्लड सेल के जो बॉक्स होते हैं, यानी काउंटिंग चैम्बर के चारों किनारों पे जो बॉक्स होते हैं बड़े बड़े उनके अंदर आपको सीमन को काउंट करना है काउंटिंग चैम्बर के ऊपर। और काउंट किस पे करते हैं? माइक्रोस्कोप के अंदर। तो प्रोसीजर क्या है कि सबसे पहले तो सीमन एस्पायरेट करना है 0.5 मार्क तक, फिर उसमें 11 मार्क तक डब्ल्यू बी सी पिपेट में क्या एस्पायरेट करना है? डाइल्यूटिंग फ्लूइड फिर क्या है, पिपेट को रब करना है आपकी हथेली के बीच में अच्छे तरीके से, ताकि क्या है, सीमन और डाइल्यूटिंग फ्लूइड अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। फिर कुछ बूंदें उसकी डिस्कार्ड कर देनी है। फिर क्या है, आपको एक ड्रॉप लेनी है किसकी, उस मिक्सिंग फ्लूइड की जो वाइट ब्लड सेल की पिपेट के अंदर है, वहाँ से एक ड्रॉप लेनी है किसके ऊपर, काउंटिंग चैम्बर पे। और काउंटिंग चैम्बर के ऊपर एक ड्रॉप लगा के उसमें कवर स्लिप अप्लाई कर देनी है। फिर उनको काउंट करना है किसमें, काउंटिंग चैम्बर के अंदर वाइट ब्लड सेल्स के ब्लॉक्स के अंदर। ये तो है procedure. Next, multiply with fifty thousand in the end with semen count, यानी जब आप चारों ब्लॉक्स के अंदर सीमन के काउंट कर लोगे, यानी कितनी सेल प्रेजेंट है, उन सेल्स को फिर आप किसके साथ मल्टीप्लाई करोगे, यानी गुना करोगे फिफ्टी थाउजेंड के साथ, यानी पचास हज़ार के साथ, ताकि इक्वल जो रिजल्ट है वो आ सके। नेक्स्ट है नॉर्मल वैल्यू, तो नॉर्मल वैल्यू कितनी आएगी, six to ten crore per M L, यानी एक एम एल में कितने मिलेंगे आपको, छः से दस crore. One time sperm ejaculation in sperm is about forty crore percent, यानी एक टाइम का जो स्पर्म इजैकुलेशन होता है, यानी एक टाइम का जो स्पर्म बाहर निकलता है ह्यूमंस के अंदर नॉर्मल डेज के गैप के इंटरवल में, तो कितने स्पर्म प्रेजेंट होते हैं उसमें, फोर्टी करोड़ स्पर्म प्रेजेंट होते हैं, यानी चालीस करोड़। नीचे आप स्लाइड देख रहे हो, एक माइक्रोस्कोप की स्लाइड, तो इसके अंदर क्या देख रहे हो आप कि नॉर्मल स्पर्म काउंट किस तरीके के दिखाई दे रहे हैं आपको, कि उसमें काफ़ी सारे काउंट्स और स्पर्म की स्ट्रक्चर भी नॉर्मल है, जबकि लोअर स्पर्म काउंट में क्या है, स्पर्म बहुत ही कम मात्रा के अंदर आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये क्या है, दोनों में डिफरेंस है, आप समझ सकते हो कि नॉर्मल कैसा होगा और लो स्पर्म काउंट कैसा होगा। और ये डायग्राम्स आपको बनाने हैं अच्छे तरीके से। वाइट ब्लड सेल की जो पिपेट है उसका भी बनाना है और ये स्पर्म की स्लाइड का है उसका भी बनाना है। तो प्रोसीजर क्या है कि सबसे पहले तो उसको सीमन को एस्पायरेट करेंगे, लिक्विफाइड सीमन को 0.5 मार्क तक, फिर उसी पी डब्ल्यू बी सी पिपेट में 11 मार्क तक क्या एस्पायरेट करेंगे अपन, डाइल्यूटिंग फ्लूइड, और दोनों को मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से और उससे काउंटिंग चैम्बर को लोड कर लेंगे। लोड करने के बाद उसको डब्ल्यू बी सी ब्लॉक्स के अंदर स्पर्म को काउंट कर लेंगे काउंटिंग चैम्बर के ऊपर, और फिर जितने काउंट्स आते हैं आपके उनको फिफ्टी थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे और आपकी जो नॉर्मल वैल्यू है यानी जो रिजल्ट है स्पर्म काउंट्स का वो आ जाएगा।
नेक्स्ट देखिए एग्जामिनेशन ऑफ स्पर्म मोटिलिटी, यानी स्पर्म की मोटिलिटी अपन किस तरीके से देखते हैं कि वो गतिमान है या नहीं है, यानी उसमें मोटिलिटी है या नहीं है। तो रिक्वायरमेंट क्या क्या है इसके लिए कि एक तो क्लीन ग्लास स्लाइड चाहिए, यानी स्मीयर प्रिपरेशन के लिए, यानी स्लाइड बनाने के लिए। एक कवर स्लिप चाहिए, यानी <clears throat> कवर कवर करने के लिए। एक पेट्रोलियम जेल चाहिए, यानी स्लाइड को फिक्स करने के लिए कवर स्लिप को। नेक्स्ट है प्रोसीजर। तो प्रोवाइड हीटिंग टू स्लाइड, यानी सबसे पहले क्या है आपको स्लाइड को हीटिंग प्रोवाइड करवानी है, यानी स्लाइड को क्या है गर्म करना है अच्छे तरीके से। After take one drop of liquid semen on heat fix glass smear, यानी आफ्टर टेक वन ड्रॉप, यानी गर्म करने के बाद, हीटिंग के बाद में क्या है आपको एक ड्रॉप लेनी है किसकी, लिक्विड सीमन की, यानी सीमन कलेक्शन के 30 मिनट बाद में जब सीमन का लिक्विफिकेशन हो जाता है वहाँ से आपको एक ड्रॉप लेनी है। On heat fix glass smear, किसके ऊपर लेनी है, जिस स्मीयर के ऊपर, जिस स्मीयर को आपने हीट फिक्स किया यानी हीट किया है, गर्म किया है। Next now cover with cover slip drop of semen, और जो आपने एक ड्रॉप ली है ग्लास स्लाइड के ऊपर, उस ड्रॉप को क्या है फिर आपको कवर कर देना है किसकी हेल्प से, कवर स्लिप की हेल्प से। तो रिक्वायरमेंट क्या होगी, क्लीन ग्लास स्लाइड चाहिए, कवर स्लिप चाहिए, पेट्रोलियम जेली चाहिए एग्जाम स्पर्म की मोटिलिटी के लिए। प्रोसीजर क्या है इसका, तो सबसे पहले तो हीट प्रोवाइड करवाते हैं ग्लास स्लाइड को, फिर उसके बाद में एक ड्रॉप लेते हैं उसके ऊपर सीमन की, जिससे क्या है कि heat fix glass slide, slide जो सीमन है वो क्या है फिक्स ग्लास स्लाइड के ऊपर एक ड्रॉप ले ली और उसी ड्रॉप पे फिर क्या है आप कवर स्लिप अप्लाई कर दोगे, यानी उस सीमन की ड्रॉप के ऊपर एक कवर स्लिप अप्लाई कर दोगे, जिससे क्या है वो सीमन की ड्रॉप स्प्रेड हो जाएगी कवर स्लिप के नीचे। Next fix cover slip with help of petroleum jelly, और उस कवर स्लिप को फिर किसकी हेल्प से आप कवर करोगे, यानी उसको फिक्स करना है आपको कवर स्लिप को ताकि वो हिले नहीं स्पर्म की ड्रॉप्स, तो उसको पेट्रोलियम जेली की हेल्प से कवर स्लिप को फिक्स कर दोगे, यानी कवर स्लिप के चारों तरफ क्या अप्लाई कर दोगे, पेट्रोलियम जेली अप्लाई कर दोगे। Next examine the slide under microscope and count 200 sperm and at least, यानी क्या है आपको स्लाइड को किसके अंदर माइक्रोस्कोप करना है, यानी माइक्रोस्कोप के अंदर एग्जामिनेशन करना है, और लिस्ट यानी कम से कम आपको कितने स्पर्म काउंट करने हैं, 200 स्पर्म्स। नॉर्मल वैल्यू क्या रहती है स्पर्म्स की, तो 80 टू 90 परसेंट स्पर्म क्या होते हैं, मोटाइल होते हैं, यानी क्या है आपको वो हिलते डुलते हुए दिखने चाहिए।
Next five to ten percent less motile यानी पाँच से दस परसेंट थोड़े कम मोटाइल होते हैं और पाँच से दस परसेंट स्पर्म क्या है नॉन मोटाइल होते हैं। तो ये नॉर्मल वैल्यू होती है। अगर एट्टी परसेंट से कम स्पर्म क्या है नॉन मोटाइल है, यानी 200 स्पर्म काउंट किए, उसके अंदर से क्या है आपके लगभग मान लो 160 170 स्पर्म क्या है मोटाइल है तो 80 परसेंट के समथिंग है तो नॉर्मल है। अगर उससे कम है, यानी 200 में से सौ ही स्पर्म मोटाइल है 50 परसेंट, इसका मतलब क्या है कि स्पर्म की मोटिलिटी कम है पेशेंट के अंदर। इसी यही क्या है मेन रीजन है इनफर्टिलिटी का। इसीलिए क्या है उसकी मोटिलिटी चेक करते हैं कि वो फीमेल के अंदर जाके क्या है कि जो एग होता है उसको फर्टिलाइज कर सकता है या नहीं कर सकता, यानी वो मोटाइल है या नहीं है। नीचे देखिए कि नॉर्मल मोटाइल स्पर्म किस तरीके के होते हैं, यानी वो टेल सीधी होती है और वो मोटिलिटी करते दिखाई देते हैं एक स्ट्रेट डायरेक्शन में, और एबनॉर्मल मोटिलिटी में क्या है वो इधर उधर डोलते हुए आपको दिखाई देंगे। ये क्या है दोनों में डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले तो हीट फिक्स स्मीयर लेनी है, फिर उस पर ड्रॉप लेनी है, फिर उसको क्या है पेट्रोलियम जेली से कवर करके एग्जामिनेशन कर लेना है। नेक्स्ट है मॉर्फोलॉजिकल एग्जामिनेशन। तो चेक स्पर्म हेड, यानी मॉर्फोलॉजिकल एग्जामिनेशन संरचना, मॉर्फोलॉजी मतलब। तो चेक स्पर्म हेड यानी स्पर्म का हेड चेक करते हैं, उसका सिर चेक करते हैं, नेक यानी उसकी गर्दन चेक करते हैं, एंड टेल इन माइक्रोस्कोप, और उसकी टेल चेक करते हैं यानी उसकी पूंछ चेक करते हैं किसके अंदर, माइक्रोस्कोप के अंदर। Next semen containing twenty percent abnormal spermatozoa, और सीमन काउंट के अंदर, सीमन की एग्जामिनेशन के अंदर कम से कम क्या है बीस परसेंट तो क्या है एबनॉर्मल स्पर्मेटोजोआ यानी स्पर्म्स प्रेजेंट रहते ही हैं। नेक्स्ट क्या चाहिए आपको रिक्वायरमेंट, क्या क्या चीज़ें चाहिए मॉर्फोलॉजिकल एग्जामिनेशन के लिए? तो एक तो आपको ग्लास स्लाइड चाहिए, एक बेसिक फिक्सेशन रिएजेंट चाहिए, और क्या चाहिए स्प्रेडर, यानी क्या है जो स्लाइड प्रिपेयर करे यानी स्प्रेड करे। जैसे अपन ने पीबीएफ की स्लाइड के अंदर ब्लड को स्प्रेड किया था एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड से, उसके उसी तरीके से एक और दूसरी स्लाइड चाहिए उस सीमन की ड्रॉप को स्प्रेड करने के लिए, स्लाइड के ऊपर फैलाने के लिए। नेक्स्ट रिएजेंट क्या क्या चाहिए आपको मॉर्फोलॉजिकल एग्जामिनेशन के लिए? तो बेसिक फिक्सेशन चाहिए 0.25 ग्राम और distil water 100 M L. Basic fuchsin क्या है, एक तरीके से स्टेनिंग का रिएजेंट है। तो मॉर्फोलॉजिकल एग्जामिनेशन क्या है कि सबसे पहले तो स्पर्म का क्या चेक करते हैं अपन, माइक्रोस्कोप के अंदर हेड चेक करते हैं, नेक चेक करते हैं, उसकी टेल यानी पूंछ चेक करते हैं। फिर क्या है semen containing twenty percent abnormal spermatozoa, कम से कम बीस परसेंट स्पर्म तो कैसे होते हैं एबनॉर्मल प्रेजेंट होते हैं। रिक्वायरमेंट क्या चाहिए आपको, तो एक ग्लास स्लाइड चाहिए, बेसिक फिक्सेशन रिएजेंट चाहिए स्टेनिंग के लिए यानी कलर प्रोवाइड करने के लिए स्पर्म्स को, स्प्रेडर चाहिए स्लाइड बनाने के लिए, रिएजेंट चाहिए। रिएजेंट में क्या है, एक तो बेसिक फिक्सेशन 0.25 ग्राम और डिस्टिल वाटर, इन दोनों को मिक्स कर लेते हैं।
नेक्स्ट देखिए प्रोसीजर। तो प्रोसीजर के अंदर क्या होता है कि make smear of liquid semen, यानी सबसे पहले क्या है कि आप लिक्विड सीमन की एक स्मीयर बनाओगे, यानी एक स्लाइड के ऊपर उसकी फिल्म बनाओगे, लाइक पीबीएफ यानी पेरीफेरल ब्लड फिल्म जो आपने ब्लड की प्रिपेयर की थी, यानी एक ब्लड की एक सॉरी पीबीएफ के अंदर तो एक ब्लड की ड्रॉप ली थी स्लाइड के ऊपर, जबकि सीमन के एग्जामिनेशन के अंदर किसकी ड्रॉप लोगे स्लाइड के ऊपर, सीमन की ड्रॉप लोगे स्लाइड के किनारे पे, और स्प्रेडर की हेल्प से फिर उसे स्प्रेड कर दोगे स्लाइड के ऊपर। स्प्रेड करने के बाद क्या करोगे, तो प्रोसीजर क्या है सीमन सीमन के अंदर स्मीयर प्रिपरेशन का, तो सेम टू सेम प्रोसीजर है जैसे पीबीएफ के अंदर था। पीबीएफ में तो ब्लड लेते हो, लेकिन सीमन की एनालिसिस में आप सीमन लोगे, ये डिफरेंस है, वही प्रोसीजर है। Next, dry the smear in air, और आपको फिर क्या है कि स्मीयर को ड्राई करना है एयर के अंदर। Cover the slide with basic fixation for five minute. फिर क्या है स्टेनिंग के लिए स्मीयर को अच्छे तरीके से ड्राई यानी सुखाने के बाद फिर क्या करना है, बेसिक फिक्सेशन से कवर कर देना है स्लाइड को पाँच मिनट के लिए ताकि स्टेनिंग हो सके। After five minute wash the slide with distil water, यानी पाँच मिनट के बाद स्लाइड को वॉश कर देना है डिस्टिल वाटर की हेल्प से। एंड एग्जामिन अंडर माइक्रोस्कोप, और एग्जामिन माइक्रोस्कोप की हेल्प से एग्जामिन करना है कितने एक्स पे, हंड्रेड एक्स पे स्पर्म्स की मॉर्फोलॉजी को, जैसे पीबीएफ में किया था ब्लड की सेल्स को। नेक्स्ट रिजल्ट क्या होना चाहिए, तो 80 percent sperm is normal present in smear, कम से कम 80 परसेंट स्पर्म्स जो हैं वो कैसे होने चाहिए, नॉर्मली प्रेजेंट होने चाहिए किसके अंदर, स्मीयर के अंदर। और ये याद रखना, मतलब रिमेंबर रखना है आपको अच्छे तरीके से कि जब एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन आता है तो आपको ऐसे नहीं लिखना है कि लाइक पीबीएफ, यहाँ पे स्मीयर प्रिपरेशन का पूरा प्रोसीजर जो पीबीएफ के अंदर है वही आपको लिखना है, राइट करना है अच्छे तरीके से एग्जाम के अंदर। यहाँ पे भी आप नोटबुक में स्लाइड प्रिपरेशन का वो पूरा प्रोसीजर लिख सकते हो जो पीबीएफ में लिखा था। पीबीएफ में आप ब्लड लेते हो, यहाँ पे ब्लड जो वर्ड है उसकी जगह पे आपको क्या रिप्लेस करना है, ओनली सीमन रिप्लेस रिप्लेस करना है उसकी जगह पे, बाकी सेम वही प्रोसीजर है। तो प्रोसीजर क्या है कि सबसे पहले तो एक स्मीयर प्रिपेयर करोगे लिक्विड सीमन की, जैसे पीबीएफ की की थी, फिर उसको ड्राई करोगे एयर के अंदर सुखा लोगे, फिर उसको बेसिक सिचुएशन से पाँच मिनट के लिए कवर करोगे ताकि स्टेनिंग हो सके, एक्सेस स्टेनिंग को वॉश करके उसको एग्जामिन कर लोगे। नेक्स्ट, तो नॉर्मल स्पर्म आपको कैसा दिखाया गया, ब्लू कलर का अच्छे तरीके से दिखाया गया है। हो सकता है कुछ स्पर्म में हेड इफेक्ट हो, यानी किसी का हेड बड़ा हो सकता है, किसी का छोटा हो सकता है, या फिर डबल हेड भी प्रेजेंट हो सकते हैं, यानी एक्रोलो एक्रोलोलेस भी हो सकता है।
एक्रोसोल एक्रोसोमोलेस भी हो सकता है। नेक्स्ट मेडिफिस इफ़ेक्ट भी हो सकता है, यानी साइड में जो देख रहे हो आप नेक के ऊपर, क्या है उसमें? बल्ब जैसी स्ट्रक्चर बनी हुई है, यानी फूला हुआ है तो वो क्या है? मेडिपीस इफ़ेक्ट है। नेक्स्ट टेल डिफेक्ट भी हो सकता है, यानी पूंछ क्या है? कमज़ोर हो सकती है, मुड़ी हुई हो सकती है, या फिर टेल डिफेक्ट के अंदर दो पूंछ भी हो सकती है। तो ये क्या है? डिफेंड अलग अलग क्या है? स्पर्म्स के अंदर मॉर्फोलॉजी में चेंजेस हैं। और नॉर्मल स्पर्म कैसा होता है? उसका हेड नॉर्मल शेप का होता है, टेल और नेक भी नॉर्मल शेप की हो सकती है, होती है। नेक्स्ट तो नेक्स्ट स्पर्म जो एग्जामिनेशन है सीमन एनालिसिस वो भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के लिए। उसके बाद में अपन नेक्स्ट लेक्चर किसके ऊपर डिस्कस करेंगे क्लिनिकल पैथोलॉजी के अंदर तो next lecture on lupus erythematosus यानी ल्यूपस एरिथ्रोमेटस जो एनालिसिस होती है आपकी, एक टेस्ट होता है हीमेटोलॉजी के अंदर, उसको उसको क्या है डिस्कस करेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thanks to all.